नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। गुजरात के चुनाव नजदीक आ रहे हैं, डेट्स का जो ऐलान है, तारीखों का ऐलान भी जल्द हो सकता है। इसी बीच विदेश मंत्री s Jaishankar ने प्रधानमंत्री Narendra Modi की तारीफों के पुल बांधे, वो भी गुजरात में, गुजरात के सूरत में। और उन्होंने ये बताया कि किस तरीके से आज का भारत बदलता नजर आया, वो भी प्रधानमंत्री Narendra Modi के नेतृत्व में। उन्होंने यूक्रेन युद्ध का जिक्र किया, रशिया यूक्रेन के बीच जब युद्ध हुआ किस तरीके से वहां से बच्चों को निकाला गया, किस तरीके से ऑपरेशन गंगा के तहत कई सारे भारतीय बच्चों को वापस सुरक्षित सुरक्षित जो है उनके घर वापस लाया गया। क्या कुछ कहा है विदेश मंत्री s Jaishankar ने इसके बारे में, आइए विस्तार से जान लेते हैं।
प्रधानमंत्री ने प्रेसिडेंट पुतिन को फोन किया और यूक्रेन के प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की को फोन किया। हमारे बच्चे फंसे हैं, इस समय सीमा में उनको निकालेंगे और आप मुझे अपना वचन दीजिए कि इस समय फायरिंग नहीं होगी। आप जानते हैं कि हमारे बीस हजार से ज़्यादा विद्यार्थी वहाँ युद्ध के बीच में फंस गए थे और उनमें से दो शहर ऐसे थे जहाँ सचमुच माने वो वो डेंजर में थे कि रोज फायरिंग हो रही थी, गोलीबारी चल रही थी आपस में। और एक शहर ऐसा था कि उसमें तीन साइड थे कि यूक्रेन की आर्मी भी थी, रशिया की भी थी और एक कुछ जैसे प्राइवेट या नॉन ऑफिशियल लोग भी हथियार लेके घूम रहे थे। और हम लोगों ने बहुत कोशिश की उनको वहां से निकालने में, पर आप जानते हैं कि जब गोली चलती है कि कौन बाहर आएगा। अगर आप दूसरे शहर सुमी में, तो हम वहां बस भी ले गए, लोग बस में चढ़े, गोली गोली शुरू हुई, वो वापस अपने हॉस्टल में चले गए। तो एक बार नहीं, बहुत बार कोशिश की। फिर अंत में दोनों दोनों शहरों में, खार्किव और सुमी में, प्रधानमंत्री ने प्रेसिडेंट पुतिन को फोन किया और यूक्रेन के प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की को फोन किया और कहा कि हमारे बच्चे फंसे हैं और मैं चाहता हूं, ये मेरी रिक्वेस्ट है कि जब तक वो निकलें आप हमें टाइम दीजिए, इस समय सीमा में उनको निकालेंगे और आप मुझे अपना वचन दीजिए कि इस समय फायरिंग नहीं होगी। और उसके कारण उसके कारण हम इन दोनों शहर से हमारे लोगों को निकाल पाए।
विदेश मंत्री s Jaishankar ने एक घटना को याद करते हुए ये बताया कि कैसे PM Modi ने यूक्रेन युद्ध के शुरू होने के तुरंत बाद पुतिन और जेलेंस्की को फोन पर बात की थी। उन्होंने ये बताया कि कैसे प्रधानमंत्री Narendra Modi के रशिया और यूक्रेन के राष्ट्रपतियों को फोन करके भारतीय छात्रों की सुरक्षित वापसी के लिए आ, जो है आश्वासन मांगा था। यह छात्र इस साल की शुरुआत में युद्ध शुरू होने के बाद युद्धग्रस्त क्षेत्रों में फंसे हुए थे। गुजरात के सूरत में एक कार्यक्रम में बोलते हुए s Jaishankar ने कहा कि
Only chief minister to understand the power of Aadhaar. उस आधार के कारण आज जो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर जो होता है, अगर आधार नहीं होता तो कोविन प्लेटफॉर्म नहीं होता। नंदन नीलेकानी जी इस पुस्तक में लिखते हैं कि वो गुजरात आए जब Narendra Modi जी मुख्यमंत्री थे, और वो कहते हैं कि ये एक माने खाली गुजरात नहीं आए, अलग हर स्टेट गए वो। और ये इनके शब्द हैं कि Modi was the only chief minister to understand the power of Aadhaar. Only chief minister to understand the power of Aadhaar. और उस आधार के कारण आज जो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर जो होता है, अगर महामारी के समय में आप ही समझिए, अगर आधार नहीं होता तो कोविन प्लेटफॉर्म नहीं होता, अगर आधार नहीं होता तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना जिसके तहत लोगों को अन्न मिला, जिसके तहत बैंकों में पैसे आए, या अगर आप देखें आवास योजना जिन जिन को घर मिल रहे हैं, या किसान सम्मान निधि जो सपोर्ट जो मिल रही है आ, हमारे कृषकों को, ये सब जो आज जो हम समझते हैं कि भाई ये गवर्नेंस की एक किस्म से आ, ये तो हम हम इसको समझते हैं कि ये तो है ही है, इसमें इसमें क्या बड़ी बात है, पर ये बहुत बड़ी बात।
यूक्रेन के सुमी और खार्किव में हमारे छात्र फंस गए थे। उसी दौरान प्रधानमंत्री Narendra Modi ने राष्ट्रपति पुतिन और जेलेंस्की को फोन किया और उनसे कहा कि हमारे बच्चे फंस गए हैं। PM Modi की कॉल के बाद यह आश्वासन मिला कि निकासी अवधि के दौरान कोई गोलीबारी नहीं होगी और इस तरह से हम अपने बच्चों को बाहर निकालने में सक्षम हुए थे।
बता दें, s Jaishankar ये विदेश मंत्री है जिनकी बातों का जो लोहा है वो हर कोई मानता है। वो कभी भी जो है भारत का अपमान किसी के जरिए नहीं सहते हैं और वो कोई भी क्यों ना हो, जिसने भी कभी भारत को किसी भी मुद्दे पर घेरने की कोशिश की तो Jaishankar जी ने उन्हें पलटकर सही और मुंह तोड़ जवाब दिया, चाहे वो चाइना हो, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका हो या कोई और देश हो। जब जब भारत की तरफ सवाल उठे, उन सवालों का ढाल बनकर जवाब देने वाले s Jaishankar रहे। उनके ह्यूमर की, उनके बात की और उनके जवाबों की तारीफ करते हैं और लोग उन्हें एक का कह सकते हैं कि एक बेहतर और बेहतर विदेश मंत्री मानते हैं, जिन्होंने अपने कार्यकाल में अब तक हमेशा भारत का सीना गर्व से ऊंचा रखा है और दुश्मनों को और दोस्तों को पहचानने की समझ और उन्हीं की भाषा में उन्हें जवाब देने में भी काफी ज्यादा माहिर माने जाते हैं। ऐसे में आपको बता दें कि फरवरी के अंतिम सप्ताह में रशिया के यूक्रेन पर अटैक किया था। इसके बाद से हजारों लोगों की जानें गई। ऑपरेशन गंगा के तहत भारत ने 22,500 भारतीय नागरिकों को सुरक्षित निकाला था, जिसमें से अधिकांश छात्र यूक्रेन के विभिन्न विश्वविद्यालयों में पढ़ रहे थे। सूरत से लाइव ऑडिशंस के सामने बोलते हुए Jaishankar ने कहा कि कोविड 19, जलवायु परिवर्तन और रशिया यूक्रेन संघर्ष के कारण अनिश्चित वैश्विक परिदृश्य के बावजूद भारत दुनिया भर में मजबूत व्यापारिक भावना को प्रदर्शित करने में कामयाब रहा। नंदन नीलेकणी की एक कहानी को याद करते हुए Jaishankar ने कहा कि प्रधानमंत्री Modi आधार की ताकत को समझने वाले एकमात्र मुख्यमंत्री थे। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री Modi आधार की ताकत को समझने वाले एकमात्र सीएम थे। इसकी वजह से प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण संभव हो सका। कोविड पोर्टल, पीएम आवास योजना, पीएम गरीब कल्याण योजना, इसके बिना कुछ भी संभव नहीं होता। गुजरात के सूरत में कार्यक्रम में बोलते हुए Jaishankar ने बताया कि PM Modi ने किस तरीके से यूक्रेन में फंसे बच्चों को बाहर निकालने के लिए पुतिन और ज़ेलेंस्की से बात की थी। उन्होंने कहा कि बताया कि प्रधानमंत्री ने जब कॉल किया था तो उन्होंने ये कहा था कि मैं चाहता हूं कि जब हम बच्चों को निकाले तो उस समय फायरिंग नहीं हो। इस पर उन्हें आश्वासन भी मिला कि जब भारतीय बच्चे वहां से निकल रहे होंगे तो उस अवधि के दौरान फायरिंग नहीं होगी और इस तरह हम अपने बच्चों को बाहर निकालने में सक्षम रहे। Jaishankar ने यह कहा कि हमें आज अपने पड़ोसियों के साथ काम करना है। हमारे पड़ोसी हमारे साथ सहज है, लेकिन हमें यह भी समझना चाहिए कि पड़ोसी यह भी देखना चाहेंगे कि उन्हें कहाँ से फायदा हो सकता है। PM Modi ने 2014 में अपने शपथ ग्रहण समारोह में सभी पड़ोसी मुल्कों को न्योता दिया और एक अच्छी शुरुआत की।
अफगानिस्तान में दुखद चीजें हो रही है, भारत तय नहीं कर सकता कि अफगानिस्तान में क्या हो रहा है। अफगानों को तय करना है कि अफगानिस्तान में क्या हो रहा है। भारत मुश्किल समय से अफगान लोगों की मदद कर सकता है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से एक बार फिर jaishankar ने बताया कि कितना कुछ बदला है प्रधानमंत्री के नेतृत्व में, कितनी सारी चीजें, कितना कुछ बदलाव आया है। जिसने 2014 में शपथ ग्रहण किया उसने पड़ोसी मुल्कों के सभी को न्योता भेजा, एक मजबूत आप कह सकते हैं नींव रखी, एक मजबूत रिलेशन बता बनाया। जो विपक्षी दल हमेशा ये कहते थे कि प्रधानमंत्री तो घूमने जाते हैं, जब से प्रधानमंत्री बने हैं तब से विदेश टूर पर जाते रहते हैं, विदेश टूर में लोगों का कितना पैसा खर्च होता है, आज उन्हीं लोगों के बच्चों को बचा पाने के पीछे वो विदेश टूर ही है जिनके जरिए ये इंटरनेशनल रिलेशन को इम्पोर्टेंस देते हुए इंटरनेशनल रिलेशन बनाकर इंटरनेशनल रिलेशन को मजबूत किया गया, जिसकी वजह से भारत का लोहा आज के वक्त में सिर्फ आप कैसे है, कह सकते हैं कि नेशनल नहीं बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर भी माना जा रहा है। Modi है तो मुमकिन है, और ये बात अब जो है साबित होती नजर आती है। जब माहौल खराब होते हैं, जब माहौल आपके और हमारी पहुंच के बाहर होते हैं, तो वहां Modi जी और Modi का कॉल पहुंच जाता है, जहां से बच्चों को सुरक्षित लाया जा सकता है। बात चाइना की हो, बात अमेरिका की हो या बात भारत की हो, आप सभी ने देखा था कि यूक्रेन और रशिया के युद्ध के बीच में भारत को क्या रिस्पॉन्स मिला था बाकी कंट्रीज के अलावा, और किस तरीके से प्रधानमंत्री ने इस पूरे काम को मैनेज किया था। ऑपरेशन गंगा के तहत कितने बच्चों को वापस लाया गया था, बाईस हजार पाँच सौ। बाईस हजार पाँच सौ कोई छोटे मोटे आंकड़े नहीं है, 4, 5, 10, 12, 15 लोगों को निकालने की बात नहीं है, 22,500 का आंकड़ा है। और ये 22,500 का आंकड़ा ये बताता है कि कितने ज्यादा इन्फ्लुएंशियल प्रधानमंत्री Narendra Modi है। ऐसे में आप देख सकते हैं कि इस बयान का काफी असर भी पड़ेगा। गुजरात गढ़ माना जाता है, गुजरात के पहले मुख्यमंत्री रह चुके हैं Narendra Modi, और वहां पर गुजरात के लोग जिस तरीके से प्रधानमंत्री का स्वागत करते हैं, जिस तरीके से प्रधानमंत्री को अपना प्रेम व्यक्त करते हैं, जिस तरीके से प्रधानमंत्री के लिए अपनी भावनाएं व्यक्त करते हैं, चाहे प्रधानमंत्री की टैटू अपनी पीठ पर गुदवाना हो, प्रधानमंत्री और उनकी माता की तस्वीर उन्हें भेंट कर दी हो, गुलाब के फूलों की वर्षा करनी हो या घंटों तक टकटकी लगाए हुए उनका इंतजार करना हो, गुजरात की जनता का Modi प्रेम सभी ने देखा। अब ऐसे में गुजरात के सूरत में jaishankar की प्रधानमंत्री की तारीफ कहीं ना कहीं एक बार फिर से लोगों को उन दिनों को याद करवाएगी कि किस तरीके से प्रधानमंत्री के नेतृत्व में चीजें बदली है, समा बदला है और काफी ज्यादा मजबूत हुआ है। पहले के कंपैरिजन में अभी चीजें काफी ज्यादा बदल चुकी हैं। ऐसे में हमने आपको ये जो पूरा मामला है बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मामला क्या है, और अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें। धन्यवाद।